Mitron namaskar, JayHind. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Utkarsh Vision गोविंद सर। और प्यार से दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप फिट एंड फाइन होंगे। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले आपको देनी है जानकारी। दोस्तों आज है 1 दिसंबर और 1 दिसंबर को मनाया जाता है world AIDS day के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों वर्ल्ड माने विश्व, aids माने बीमारी, ए I D S की बात कर रहा हूं, और डे माने क्या होता है आपका दिवस, माने विश्व aids दिवस के रूप में दोस्तों मनाया जा रहा है, ये बात बतानी थी। दोस्तों ये दिवस मनाया जाना कब से प्रारंभ हुआ है? यूएनओ के द्वारा, माने यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा प्यारे दोस्तों 1988 में दिवस दोस्तों 1988 से ये दिवस मनाया जाना प्रारंभ हुआ। दोस्तों बात कर रहे हैं aids की, ए I D S माने एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम के रूप में दोस्तों इसको हम जानते हैं। और आपकी बात पता होना चाहिए पेरिस दोस्तों कि aids का जो वायरस है एच आई वी थर्ड, कौन सा? एच आई वी थर्ड जो है वह ब्लड अर्थात लिम्फोसाइट कोशिकाओं को नष्ट कर देता है, जिससे कि हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वह समाप्त हो जाती है। समझ रहे ना? बात कर रहे हैं एच आई वी की प्यारे दोस्तों, कलम निकाल के नोट जरूर करिएगा। बात कर रहे हैं एच आई वी की, तो प्यारे दोस्तों ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस के रूप में दोस्तों हम एच आई वी को जानते हैं। दोस्तों बात कर रहे हैं एच आई वी की, तो मैं आपको बता दूं प्यारे दोस्तों अभी 2020 में माने आज जो दिवस मनाया जा रहा है इसका मुख्य विषय क्या है प्यारे दोस्तों, लिसन वेरी केयरफुली, वो यह है एंडिंग एचआईवी ऑब्लिक aids की बात कर रहे हैं, एचआईवी स्लैश aids, ठीक है ना। और इसके आगे क्या होता है, एपिडेमिक रेजिलियंस एंड इंपैक्ट, इसका मुख्य विषय है आज जो दिवस मनाया जा रहा है, माने एंडिंग एचआईवी ऑब्लिक क्या है aids और एपिडेमिक रेजिलियंस एंड इंपैक्ट इसका मुख्य विषय है, माने थीम है। और आपको बात पता है दोस्तों, बात जब एचआईवी की करते हैं या कोई दिवस की करते हैं उसका एक विशेष प्रकार का थीम ऑर्गेनाइज होता है। और बात कर रहे हैं थीम की दोस्तों, तो थीम एक विषय होता है, मुख्य विषय होता है, ये जागरूकता फैलाने के लिए दोस्तों काम आता है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। बात आ गई एचआईवी की प्यारे दोस्तों, आखिर एचआईवी में होता क्या है दोस्तों? जब बीमारी होती है ना तो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या क्षीण होने लगती है, और इस जब ये क्षमता कम होने लगेगी तो कहीं ना कहीं और बीमारियां भी जो है अटैकिंग अवस्था में आ जाती हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी माने राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान कहाँ है दोस्तों? नई दिल्ली में। इस बात को ध्यान रखेंगे, इम्यूनोलॉजी माने प्रतिरक्षा विज्ञान की हम लोग बात करते हैं। दोस्तों बात कर रहे हैं aids की, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। वो क्या है, आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि elisa जो है, elisa समझ रहे हैं ना, दिमाग में आ चुका होगा कि जो aids है उसकी जांच को हम क्या कहते हैं, वो है ELISA, E L I S A, E L I S A, समझ रहे हैं ना, बोर तो नहीं हो रहे हैं, ठीक है ना। वीडियो को शेयर वेयर कर दिया करो भाई, ठीक है ना, जिससे कि और बच्चों को लाभ मिले। ई एल I S A की बात कर रहे हैं, एंजाइम linked immunosorbent assay दोस्तों elisa के रूप में इस प्रकार से जानते हैं। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से यही बताना था, अपना प्यार दुलार स्नेह बनाए रखें। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल कौन से Utkarsh Vision को लाइक कमेंट शेयर नहीं किया है दोस्तों जरूर करिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और ये वीडियो मैंने डाला है कहां पर, Utkarsh Vision फेसबुक पेज पर। सामान्य अध्ययन को आसान बनाने के लिए प्यारे दोस्तों ढेर सारी जानकारी मैं डालता रहता हूं, सो प्लीज इसको फॉलो अवश्य करिएगा, अपने दोस्तों को बताइए, जिससे ज्यादा से ज्यादा बच्चे इस पेज से जुड़ेंगे, अपने ज्ञान की जो है वो बढ़ोतरी कर पाएंगे और जल्दी से जल्दी सरकारी सिस्टम के अंग बनेंगे। आसान्वित रहें, कोरोना की वजह से सारे लोग दुखी हैं, आप आसान्वित रहिए, चीजें बहुत अच्छे मोड पे आएंगी, हम होंगे कामयाब, ठीक है ना। Thank you, JayHind.